नमस्कार, आज हम कक्षा 8 की संस्कृत के अंतर्गत इसके 16वें पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है तीजपर्व। तीज हरियाणवी संस्कृति एवं रीति रिवाज का प्रमुख पर्व है। दूसरे शब्दों में ये झूले का उत्सव है। इस अवसर पर महिलाएं सावन के गीत समूह में गाती हैं। इन गीतों में भाई बहन का स्नेह, देवर भाभी का संवाद, सास बहू के कटाक्ष, राम लक्ष्मण के भजन तथा शिव पार्वती का स्मरण होता है। हरियाणवी संस्कृति में इसे हरियाली तीज व मीठी तीज के नाम से भी जाना जाता है। घर घर में कोथली और सिंधारा भेजने की आनंदमयी चर्चा होती है। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। प्रातः काले गृहस्य प्रांगणे, यानी कि सुबह सुबह घर के आंगन में, षड्वर्ष देशीया विमला, यानी कि 6 साल की विमला, और त्रयोदश वर्ष देशीयो दीपकश्च परस्परम वार्तालापम कुरुतः, और 13 साल का दीपक, दोनों आपस में चर्चा करते हैं, दोनों आपस में बातें करते हैं। विमला कहती है, भ्रातः नमो नमः। भ्रातः का अर्थ है भाई या भैया, नमो नमः यानी नमस्कार। दीपक कहता है नमो नमः भगिनी, कि बहन तुम्हें भी नमस्कार। फिर विमला कहती है कि भ्रातः भैया, भवान अद्य किमर्थं विद्यालयं न गच्छति, आज आप विद्यालय क्यों नहीं जा रहे हैं? दीपक उसके उत्तर में कहता है कि अयि मुग्धे, हे भोली लड़की, किम त्वं न जानासि, क्या तुम नहीं जानती हो, यत अद्य तीजपर्व अस्ति, कि आज तीजपर्व है, आज तीज का त्योहार है। येन राजकीय अवकाशो अपि वर्तते, और इसी के कारण आज राजकीय अवकाश यानी कि सरकारी छुट्टी है। विमला फिर कहती है, तीजपर्व एतत् तीजपर्व किम, कि ये तीजपर्व क्या? उसने अभी अपनी बात पूरी भी नहीं की थी कि इत्यर्ध उक्ते पितरौ प्रविशतः, कि उसके बोलते हुए बीच में ही माता पिता प्रवेश करते हैं। और विमला कहती है, तात तीजपर्व विषये ज्ञातुमिच्छामि, हे पिताजी मैं तीजपर्व के बारे में जानना चाहती हूँ। पिता बताते हैं, शोभनम शृणु, अच्छा सुनो, श्रावण मासस्य शुक्ल पक्षस्य तृतीया तिथौ तीजपर्व आयोज्यते, कि सावन मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को तीजपर्व का आयोजन होता है।
अस्माकं हरियाणा प्रदेशे, हमारे हरियाणा प्रदेश में इदं पर्व सर्वः कन्याः युवतयश्च सहर्षं सोल्लासं च मानयन्ति। हमारे हरियाणा प्रदेश में इस पर्व को सभी कन्याएं यानी कि सभी लड़कियां और सभी युवतियां बड़े ही हर्ष और उल्लास के साथ मनाती हैं। अपि च और इसी के साथ ही ग्रीष्मस्य प्रचंड आतपेन व्यथिताः जनाः वर्षायाः शीकरकणान् शीतलं वातावरणं च अनुभूय नवजीवनं लभन्ते। यानी कि गर्मी की इस भयंकर तपिश से दुखी लोग वर्षायाः शीकरकणान, इसका अर्थ है वर्षा की बूंदें, वर्षा की फुहारें और शीतलम वातावरणम यानी कि ठंडे वातावरण का अनुभूय अनुभव करके नवजीवनम लभन्ते, इसका अर्थ है नए जीवन को प्राप्त करते हैं। सरल अर्थों में समझें तो गर्मी से परेशान लोग वर्षा की बूंदों के द्वारा और ठंडे वातावरण का अनुभव करके आनंद को प्राप्त करते हैं। मेघान दृष्ट्वा बादल को देखकर मयूराः नृत्यन्ति, मोर नाचते हैं। पंक्तिबद्धाः बलाकाः उड्डयन्ते और एक पंक्ति में, एक कतार में बगुले उड़ते हैं। वृक्षाः पादपाः लताश्च हरितः पुष्पिताः च भवन्ति। सभी पेड़, सभी पौधे और सभी लताएं, लताएं यानी कि बेलें, ये सभी हरे भरे और फूलों से युक्त हो जाते हैं। हरितवर्णस्य बाहुल्याद, इसी हरियाली की अधिकता के कारण ही इदं पर्व हरियाली तीज इति नाम्ना अपि प्रसिद्धम। हरियाली की अधिकता के कारण ही इस पर्व को, इस त्योहार को हरियाली तीज के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि चारों ओर हरियाली होती है और इसी कारण ये पर्व हरियाली तीज के नाम से प्रसिद्ध है। पिता की बात पूरी होने के बाद माता कहती हैं, अद्य वयम पाकशालायां पायसम अपूपान सूत्रिकः गुड़गोलादीनि बहूनि व्यंजनानि अपि पचामः। कि आज हम अपनी रसोई में खीर, मालपुए, सेवैयाँ और गुड़गोलादीनि यानी कि गुलगुले आदि अनेक प्रकार के व्यंजन, अनेक प्रकार के पकवान बनाते हैं। हस्तयोः मेंधिकाम लेपयामः हाथों पर मेहंदी लगाई जाती है। मध्याह्ने च, और दोपहर में उद्यानम गत्वा, बगीचे में जाकर सखी भी सह, सखियों के साथ दोलाम आरूह्य गीतम गायन्त्यः दोलामः, यानी कि झूले पर गीत गाते हुए झूलते हैं। सायकाले नृत्य गीतादिभिः मनोरंजनम कुर्मः, और शाम के समय नृत्य और गीतों के द्वारा मनोरंजन करते हैं। पिता फिर से अपनी बात कहते हैं, वस्तुतः तीज पर्व स्त्रीणाम प्रमुखम पर्व विद्यते, कि वास्तव में तीजपर्व महिलाओं का प्रमुख त्योहार है। अस्मिन एव समये, और इसी समय पर पितृपक्षतः, यानी कि पिता के घर से स्वकन्यायै, अपनी कन्या के लिए घेवर मिष्टान्नम फलानि वस्त्रभूषण आदिकम प्रेष्यते, यानी कि पिता के घर से अपनी बेटी के लिए घेवर नामक मिठाई, फल, वस्त्र आभूषण आदि भेजे जाते हैं। यत लोके कोथली इति कथ्यते, जिसे समाज में कोथली कहा जाता है। अपि च श्वशुरालयाद नववध्वै सिंधारा अपि प्रेष्यते, और इसके साथ ही ससुराल से नववधु के लिए सिंधारा भी भेजा जाता है। यतो ही क्योंकि नवविवाहितः स्त्रियः प्रथमं श्रावणमासं पितृगृहे एव तिष्ठन्ति, क्योंकि जो नवविवाहित स्त्रियां होती हैं वो पहले सावन को अपने पिता के घर पर ही रहती हैं। अब दीपक बोलता है, तात पिताजी, तीज नामकः कश्चन सुंदरः कीट विशेषो अपि भवति, कि तीज नाम का कोई सुंदर कीड़ा भी होता है। तस्य नाम तीज इति कथमस्ति, उस कीड़े का नाम, उस कीट का नाम तीज कैसे पड़ा? पिता कहते हैं, उचित प्रश्नः, यानी कि अच्छा सवाल पूछा है। श्रावण मासे तीज पर्व समये एव अतीव सुंदरः रक्तकौशेयवर्णः कीटो जायते, कि तीजपर्व के समय पर ही एक बहुत ही सुंदर लाल रेशमी रंग वाला कीड़ा उत्पन्न होता है। अस्मादेव तम कीटम तीज इति कथयामः, और तीज के पर्व पर उत्पन्न होने के कारण ही उस कीड़े को तीज के नाम से जाना जाता है। विमला कहती है, ज्ञातम तात, यानी कि हे पिताजी, मुझे भी ये बात समझ आ गई। अहमपि तीज पर्वणि अधुनैव सज्जी भवामि, मैं भी अब तीजपर्व के लिए तैयार होती हूँ। आज्ञापयतु, मुझे आज्ञा दीजिए।
पिता कहते हैं, आम, हाँ, गच्छ वत्से, जाओ पुत्री, teejparv आयोजयतु, तीज पर्व की तैयारियां करो। तो ये था कक्षा 8 की संस्कृत का 16वां पाठ teejparv. आशा है आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।